नमस्कार दोस्तों मैं हुई योगिता स्वागत करती हूँ आपका हमारे आज के इस वीडियो में अक्सर हम खासी बुखार या जुकाम में कहते हैं कि गिलोई का जूस पीने से तबियत बिल्कुल ठीक हो जाती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ लोग गिलोई का जूस रेगुलर पीना शुरू कर देते हैं बिना इसके नुकसान के बारे में जानते हुए आई पताते हैं आपको आज के इस वीडियो में कि गिलोई के जूस के नुकसान क्या होते हैं गिलोई एक बेल है जो जंगल जाडियों में जल्दी उपलब्ध होती है इसका इस्तमाल प्राचीन काल से आयुरवेदिक आउश्दी के रूप में किया जा रहा है जबसे डेंगू में गिलोई के सेवन से होने वाले फायदों के बारे में पता चला है तबसे लोग अपने घरों में भी गिलोई की बेल लगाना शुरू कर दिया है गिलोई की पत्यां दिखने में पान की पत्यों की तरह होती है और इसका रग गाढ़ा हरा होता है गिलोई एक लोग प्रियप पौधा है जिसका इस्तिमाल आयूरवेद में कहीं तरह की शारेरिक समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है गिलोई सेहत के लिए काफी फायदे मंद होता है लेकिन इसके कुछ नुकसान भी होते हैं इसमें एंटी पायरेटिक, एंटी इंफ्लोमेटरी, एंटी ओर्थरिटिक और एंटी ऑक्सिडेंट होड मौजूद होते हैं जो कई तरह की स्वास्त समस्याओं जैसे पाचन से संबंदित समस्याओं, इंफ्लोमेशन, सूजन, रक्त शोधन और दर्द आधी से छुटकार दिलाता है कई अन्य समस्याओं को भी दूर करने के लिए गिलोई एक उप्यूक्त प्राकर्तिक उपचार है गिलोई से हिर्दे से संबंदित समस्याओं, एनिमिया, कुष्ट रोग और पीलिया जैसे रोगों का उपचार भी किया जाता है इसका इस्तिमाल अक्सर डेंगू, स्वाइन फ्लू को खत्न करने के लिए भी करते हैं इतने फायते गिलोई में मौझूद होने के बाद भी इसके कुछ नुकसान भी होते हैं गिलोई एक हेल्दी आयूरवेदिक जड़ी बूटी है जिसमें कई पोशक तत्व मौझूद होते हैं गिलोई में गिलोई नाम का ग्लूकोसाइड, पामरिन, टीनोस्पोरिन और टीनोस्पेरिक आसिड मौझूद होता है साथ ही इसमें आयरन, फॉसफोरस, कॉपर, कैल्शियूम, जिंक, मैगनीज और भी अधिक मात्रा में मौझूद होते हैं ये सभी शरीर के लिए काफी महत्वपूर्ण पोशक्तत्व हैं, जो कई रोगों से शरीर को बचाने का काम करते हैं आये बात करते हैं कि गिलोई के क्या नुकसान होते हैं कब्स की समस्या, वैसे तो गिलोई पाचन स्वास्त समस्यों के इलाज में काफी प्रभावी होता है लेकिन कभी-कभी पेट को ये नुकसान भी पहुचाता है इसका सेवन आप चाहें जैसे भी करें, इससे कब्स की समस्या हो सकती है गिलोई के सेवन से जब कब्ज या पेट में जलन की समस्या महसूस हो तो डॉक्टर से जरूर समपर करें किसी भी तरह का पेट से सम्बंदित कोई भी समस्या हो तो गिलोई का सेवन करने से बचना चाहिए गिलोय अपर्च की समस्या को बढ़ा सकता है अपर्च के कारण पेट में दर्द और मरोड की शिकायत हो सकती है गिलोय स्वास्थे के लिए विभिन कारणों से अच्छा होता है लेकिन कुछ मामलों में ये समान रूप से हानिकारत भी होता है जिन लोगों को रक्त शक्रा के स्वास्थे समस्या हैं उन्हें पूरी तरह से इस हर्ग के सेवन से बचना चाहिए क्योंकि ये रक्त शक्रा के स्तर को भी और भी जाधा प्रभावित करता है किलोय रक्त शक्रा के स्तर को काफी कम कर देता है ऐसे में आपको low blood sugar level होने से कई अन्य समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है ओटो इम्यून डिसॉर्डर शरीर में इम्यून सिस्टम को हमेशा मजबूत बराएं रखना चाहिए ताकि आप गंभी रोगों से बचे रहें लेकिन जब ये अधिक सक्रिय हो जाए तो खतरनाग भी हो सकता है गिलोय कई बार इम्यून सिस्टम को अधिक उत्तेजित कर सकता है जिसके परिणार्म स्वरूप आटो इम्यून डिसॉर्डर के लक्षन जैसे की लूपस, मल्टिपल्स कलेरोरिसिस और रूमेटाइड अर्थुराइटिस हो सकते हैं आटो इम्यून विकारों से पीडित लोगों को गिलोय से पूरी तरह से बचना चाहिए तो दोस्तों हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइकेन चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले